नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, स्टडी फॉर सिविल डॉट सर्विसेज है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम में। दोस्तों, यह यूपी पीसीएस के सामान्य अध्ययन सीरीज का दूसरा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूं, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। लोग निम्नलिखित को कालानुक्रम से लगाएं। तृतीय गोलमेज सम्मेलन, प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडलों का गठन, कांग्रेस का त्रिपुरी संकट, कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। तृतीय गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था वह 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 में हुआ था। प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडलों का जो गठन हुआ था वह उन्नीस सौ बत-, उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। कांग्रेस का त्रिपुरी संकट जो है यह उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था और कांग्रेस समाजवादी पार्टी जो स्थापना है यह 1934 में हुआ था। तो इस प्रकार जो है इसका जो दूसरा ऑप्शन है वह सही है। सबसे पहले तृतीय गोलमेज सम्मेलन आएगा, दूसरे स्थान पर कांग्रेस समाजवादी पार्टी का स्थापना, तीसरे स्थान पर प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडलों का गठन और अंतिम में जो है कांग्रेस का त्रिपुरी संकट उन्नीस सौ उनतालीस। और इसी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने इंडियन नेशनल कांग्रेस से जो है इस्तीफा दे दिया और इनके इस्तीफा देने के बाद जो है उन्नीस सौ उनतालीस में जो कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी बने थे। यह भी यूपी ट्रिपल एस सी पीटी में पूछा था और बार बार परीक्षाओं में पूछता है, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। किस पल्लव शासक ने वैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण करवाया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय, नंदी वर्मन द्वितीय, नंदी वर्मन तृतीय या महेंद्र वर्मन? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी नंदी वर्मन द्वितीय ने जो है वैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण करवाया था और इसने जो है 7वीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया था और इसमें भगवान विष्णु की विभिन्न प्रकार की मूर्तियां हैं और यह तमिलनाडु के कांचीपुरम में जो है स्थित है। तमिलनाडु के कांचीपुरम में जो है वह स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। शिक्षक दिवस के मौके पर 44 शिक्षकों को नेशनल टीचर अवार्ड दिया गया है। इसमें उत्तर प्रदेश कितने अध्यापक जो है शामिल थे? 2, 3, 4 या 5?
जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रत्येक पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है और यह शिक्षक दिवस सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और इस बार देश के कुल चौवालीस शिक्षकों को नेशनल टीचर अवार्ड भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिया है। इसमें उत्तर प्रदेश के कुल दो शिक्षक शामिल थे और वह जो शिक्षक हैं वह तृप्ति माहौर और दूसरे जो शिक्षक हैं वह मनीष कुमार हैं। तो टोटल दो लोगों को नेशनल टीचर अवार्ड दिया गया है जो उत्तर प्रदेश के अध्यापक हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग। गौतम बुद्ध के जीवन संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीकों का मिलान करें। जन्म, मृत्यु, गृह त्याग और ज्ञान एक तरफ है, दूसरी तरफ जो है स्तूप, कमल, पीपल वृक्ष और घोड़ा है। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। जन्म का जो प्रतीक है वह कमल है, मृत्यु का प्रतीक स्तूप है, गृह त्याग का घोड़ा है और ज्ञान का जो प्रतीक है वह पीपल वृक्ष है। तो इससे जो है ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? काका कालेलकर, बीपी मंडल, रामनंदन या इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए काका कालेलकर। प्रथम पिछड़ा वर्ग के जो आयोग के अध्यक्ष थे वह काका कालेलकर थे और इस आयोग की जो स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ तिरपन में इस आयोग की स्थापना हुई थी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। अपने राज्य के साथ निम्नलिखित परमाणु ऊर्जा रिएक्टरों को मिलान करें। तारापुर, कैगा, काकरापार, नरौरा। यहाँ पे राज्य दिया गया है महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात और उत्तर प्रदेश। इसके लिए चार ऑप्शन है, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। तारापुर जो है यह महाराष्ट्र में स्थित है, कैगा कर्नाटक में स्थित है, काकरापार जो है यह आपके गुजरात में स्थित है और नरौरा यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो इस प्रकार जो है इसका पहला ऑप्शन है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कौन सा अवतल दर्पण के उपयोग हैं? वाहनों के side mirror, solar cooker, shaving glass के रूप में। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, केवल एक दो, केवल एक तीन, केवल दो तीन या तीनों, एक दो तीन तीनों। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, इनमें केवल सोलर कुकर और सेविंग ग्लास के रूप में जो है अवतल दर्पण का उपयोग होता है और वाहनों के साइड मिरर जो होता है वह उत्तल उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से किस जिले में है, अर्थात किस जिले से होकर जाता है? चित्रकूट, बांदा, महोबा, इटावा। इसके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए।
बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की जो कुल लंबाई है वह दो सौ छियानवे किलोमीटर इस एक्सप्रेसवे की लंबाई है और यह फोर लेन चौड़ा है और इसका जो है आधारशिला 29 फरवरी वर्ष 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी आधारशिला रखी थी और यह उत्तर प्रदेश के चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया और इटावा से होकर गुजरता है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। उत्तर प्रदेश के कितने जिले एनसीआर में शामिल हैं? यह प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछता रहता है। नौ, आठ, छः या सात। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी, आठ जिले जो है उत्तर प्रदेश के एनसीआर में शामिल है। चौदह हरियाणा के शामिल हैं, राजस्थान के दो हैं। एनसीआर में उत्तर प्रदेश जो जिले शामिल हैं वह मेरठ है, गाजियाबाद है, गौतम बुद्ध नगर है, बुलंदशहर है, बागपत है, हापुड़, शामली और मुजफ्फरनगर जो है वह शामिल है। तो इस प्रकार आठ जिले जो है वह उत्तर प्रदेश की एनसीआर में शामिल है। पराक्रम दिवस हर साल किसकी जयंती पर मनाया जाएगा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल, भगत सिंह या मेजर सोमनाथ शर्मा। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर प्रत्येक वर्ष पराक्रम दिवस मनाया जाएगा और इस बार उनकी 125वीं जयंती मनाई जा रही है और पराक्रम दिवस प्रत्येक 23 जनवरी को मनाया जाएगा। सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म जन्म जो है वह 13 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में कटक में हुआ था। आप लोग एक प्रश्न का उत्तर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि सुभाष चंद्र बोस के पिता का क्या नाम था और उन्हें कौन सी उपाधि अंग्रेजों से प्राप्त हुई थी। इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पे आपको मिलान करना है श्रीशैलम, चिदम्बरम, पुष्कर, ओंकारेश्वर और चार यहाँ पे स्टेट भी दिए गए हैं, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश। यह सभी पर्यटन स्थल भी है। श्रीशैलम पर्यटन स्थल भी है और एक बांध भी है। श्रीशैलम जो है यह आपके आंध्र प्रदेश में है। चिदम्बरम जो है यह आपके तमिलनाडु में है। पुष्कर राजस्थान में है और ओंकारेश्वर जो है यह आपके मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस प्रकार जो है इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। कालानुक्रम में लॉर्ड रिपन के कार्य को व्यवस्थित करें। पहला कारखाना अधिनियम, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का निरसन, इल्बर्ट बिल विवाद। इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। ये सभी घटनाएं जो है वह लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी। पहला कारखाना अधिनियम यह अठारह सौ इक्यासी में आया था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का निरसन जो है वह अठारह सौ बयासी में हुआ था और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को जो लागू किए थे वह 1878 में लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में आया था और इल्बर्ट बिल का जो विवाद हुआ था वह अठारह सौ तिरासी में हुआ था। तो इस प्रकार जो है इसका पहला ऑप्शन है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
यहाँ पर भी आपको मिलान करना है। सिंहभूमि, बैलाडीला, संदूर पहाड़, बादाम पहाड़ी। चार राज्य दिया गया, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और ओडिशा। सिंहभूम जो है वो आपके झारखंड में है, बैलाडीला छत्तीसगढ़ में स्थित है, संदूर पहाड़ कर्नाटक में स्थित है और बादाम पहाड़ ये आपके उड़ीसा में स्थित है। सिंहभूम लोहे की खान के लिए प्रसिद्ध है, बैलाडीला भी जो है वह लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। यह सभी जो है लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। जनसंख्या की संसदीय फोरम का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा के सभापति, भारत के प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा के उपसभापति? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, राज्यसभा के सभापति। जनसंख्या के संसदीय फोरम के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वह राज्यसभा के सभापति होते हैं, अर्थात भारत के उपराष्ट्रपति। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? माउंट मणिपुर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, नामदफा अरुणाचल प्रदेश, रेणुका वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार, नोकरेक नेशनल पार्क मेघालय। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, रेणुका वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह बिहार में ना होकर यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है और यह कुल चार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। माउंट मणिपुर जो है वह हाल ही में इसका नाम बदल बदला गया है। पहले जो इसका नाम था वह माउंट हैरियट था और इसका जो कुल क्षेत्रफल है वह छियालीस वर्ग किलोमीटर इसका कुल क्षेत्रफल है और यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की तीसरी सर्वोच्च चोटी भी है। नामदफा नेशनल पार्क जो है यह अरुणाचल प्रदेश में है और नोकरेक नेशनल पार्क आपके मेघालय में स्थित है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। दिसंबर 2021 में केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने किस राज्य में वनाधिकार मोबाइल एप्लीकेशन का उद्घाटन किया है? असम, सिक्किम, नागालैंड या त्रिपुरा? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, त्रिपुरा में इन्होंने वनाधिकार मोबाइल एप्लीकेशन का जो है उद्घाटन किया है और इस एप्लीकेशन जो है एक दशमलव तीन लाख आदिवासियों को वन पट्टा भूमि जो है प्रदान की जाएगी और वनाधिकार ऐप पेश करने वाला यह भारत का पहला राज्य बना है त्रिपुरा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में किस कंपनी ने अपने स्टे इन प्ले अभियान के लिए मीराबाई चानू को चुना है? एडिडास, फेसबुक, गूगल या नाइक? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, एडिडास। एडिडास ने जो है हाल ही में स्टे इन प्ले अभियान शुरू किया है और इसके लिए जो है मीराबाई चानू को चुना है और मीराबाई चानू जो है वह मणिपुर के रहने वाले हैं और इन्होंने हाल ही में टोक्यो में रजत पदक जीता है। टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीता है।
और इन्हें वर्ष 2018 में पद्मश्री और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न भी प्रदान किया जा चुका है। एडिडास की जो स्थापना है वह एडोल्फ डेस्लर ने की थी और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी एडिडास की, और यह एक जर्मनी की कंपनी है एडिडास आपकी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। एक जुलाई 2021 को डिजिटल इंडिया अभियान की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? पाँचवीं, सातवीं, छठवीं या आठवीं? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी छठवीं वर्षगांठ मनाई गई है एक जुलाई 2021 को डिजिटल इंडिया अभियान की, और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने एक जुलाई 2015 को इसका उद्घाटन किया था। आते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्नलिखित में से कोविड नाइन्टीन की पहली खुराक का अपनी जनसंख्या का 100% का टीकाकरण करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? चंडीगढ़, लद्दाख, दिल्ली या पुदुचेरी? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी लद्दाख बना है पहला केंद्र शासित प्रदेश जिसने अपनी पूरी जनसंख्या का 100% टीकाकरण किया है, पात्र जनसंख्या का। अगर आपका राज्य पूछता है तो राज्यों में सबसे पहला, सबसे पहले 100% का जो टीकाकरण पूरा किया है वह हिमाचल प्रदेश ने किया है। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। केंद्र शासित प्रदेश पूछा तो लद्दाख और राज्य पूछता है तो वह हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। आए थे अगला प्रश्न लोग। पंचेश्वर बहुउद्देशीय परियोजना किसकी परियोजना है? भारत नेपाल, भारत भूटान, भारत बांग्लादेश या भारत म्यांमार? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए भारत नेपाल के मध्य जो है पंचेश्वर बहुउद्देशीय परियोजना है और यह उत्तराखंड के चंपावत जिला में स्थित है और यह जो परियोजना है यह काली नदी पर स्थित है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि काली नदी का उद्गम किस जिले से होता है, कहाँ से होता है, इसका उद्गम आप लोग बताइएगा। आप लोग कितने प्रश्न सही हो रहे हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।